हेलो स्टुरेंट्स वेल्कम तू एल्जी आई ओलन क्लासिज दिस दीपती क्लासिक साइंस इंट्रेस्टिंग टॉपिक इस नोज आज मैं आपको नोज के बारे बता हूंगे बता है आपको यह जो इंपोर्टेंट पॉइंट से आपने दिमाग तो थोड़ा लगा हुआ जाने इंदरी कहते हैं जिसमें आई, इयर, नोज, संग, इन इसके इन तो हमारा आज थर्ड टॉपिक है इंट्रेस्टिंग टॉपिक हम आपको लास्ट डे इयर और आईज हम आपको बता चो इयर इयर बताया था आज मैं नोज बता रही हूं और अपर लिम्स और लोवर जो वो था वो हमारा human body से related था आज मैं आपको organs बता रही हूं तो हमारा first organ है हमारा nose, nose के बारे हम बताऊंगी तो nose क्या है, सभी के body parts में nose होता है, पता होगा, face पर होता है और जो हमारा face है, just like skeleton कह सकते हैं, skeleton में हमारा face है, face में हमारी 14 wands होते हैं, कितने wands होते हैं, 14 wands हो तो आज मैं आपको nose के बारे हम बता रही हूं, nose हमारा सबसे कमजोर हिस्सा होता है, कि किसी ने ऐसे मार दिया है, किसी ने कुछ लग गया, किसी से कि चोट लग गई, तो हमारी nose पर सबसे ज़्यादा असर होता है, और इसी असर का असर सबसे ज़्यादा लंग्स पर भी प इर पाइप कह सकते हैं, और एक माउउथ से नली जाती हैं, जो इयर पाइप कहलाता तब सुन लेजें, नोस का कार क्या है? सास लेना, सास छोड़ना, और अच्छी खुस्बू लेना, नाक से हम क्या करते हैं, स्मेली तो लेते हैं अच्छी स्मेल लेते हैं गंद ले लेते हैं सूंगने का कार करती है हमारी नाक और काफी प्रोसेस है हमारी नाक जो होती है वो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट भी होता है अगर हम सूंगने के पिरकरिया को नहीं अपनाएंगे तो हम किसी भी प्रकार से आंगे नहीं भड़ पाएंगे तो नोज हमारा जो है सबसे नाजुक हिस्सा है फिर आया हमारा माउथ माउथ के द्वारा हम जो भोजन लेते हैं वो हम खाते हैं जिसे हम स्वाद मिलता है स्वाद लेने हम लोग मुँगा प्रियोग करते हैं स्टार हमारा लंग्स अब यही नली हैं हमारी कहां जानी त्रैसा त्रैसा जो होती है वो हमारी गले से जुड़ी होती है अड़ी लंग्स फेपड़े ब्राउंची अल्ट्री और ब्राउंची जिसमें हमारी जो देख रहे होंगे जो नस्य बनी होती है वो ब्राउंची ट्र पढ़ने के साथ आपको ग्यान भी मिलता है, तो यह क्या है? डाइफराम क्या है? डाइफराम यह सोता है एक पतली सी जिल्ली, जो हमें सांस लेने और संस छोडने में मदद करती. आपने देखा हो अभी आप जब पढ़ेंगे तो अब जब हमारा ये चैनल देखेंगे आप हमारे ये टॉपिक देखेंगे तो जब आप महसूस करेंगे आप जब सांस लेंगे तो हमारे जो फेंपड़े होते हैं वो आंगे आकर फूल जाते हैं फूलने पर ये जो डाइफराम होते हैं लंग्स के नीचे से होता है ये कैसा हो जाता है ये सुकड जाता है ये हमारा कांट्रक्शन हो जाता है ये सुकड जाता है और जब हम सांस छोड़ते हैं तो ये हमारे पिचक जाते है उस परकास से हमारे डाइफराम भी फूल जाता है हम अच्छे से सास नहीं ले पाएंगे हम किसी चीज को महसूस नहीं कर पाएंगे तो यही है कि हमारा जो नोज है वो सबसे इंपोर्टेंट हिस्सा है हमारी बॉडी का और हमारी बॉडी में सबसे इंपोर्टेंट हिस्सा होने के सास सार सबसे नाजुक हिस्सा भी है और यह हमारा एक्स्टरनल और्गन है जो हमारा देख सकते हैं छू सकते हैं और महसूस कर सकते हैं लेकिन जो इंटरनल और्गन्स होते हैं इसके अंदर के इसको हम नहीं देख सकते हैं वो इंटरनल और्गन्स होते हैं और जो एक्स्टरनल है यह आई है यह टक है इसके नाई है इसके ने इह यह हम ऊपर से देख सकते हैं लेकिन अंदर से नहीं देख سकते तो दिखने वाले eksternal ओर अर्गन क्याळाते हूं ना दिखने वाले जुसे हम देख नहीं सकते वो हमारे होते हैं इंटर्नल में हमारे हम बता देते हैं जिसमें हमारे हर्ट, लंग्स, रिप्स ये सारे बॉंस आते हैं जिस सारे नाम आते हैं जो हमारे इंटर्नल बॉंस क्यालाते हैं इन्हें हम देख नहीं सकते महसूस कर सकते हैं तो हम सारा बॉडी का कार भी होता है तो हाज हमने आपको नोस के बारे में बताया अगर आपको इसको किलियर ना हुआ हो तो प्लीज हमें जल्दी जल्दी मैसेस करें और हम आपको जल्दी जल्दी आंगे और अच्छे से बता सकें अभी के लिए बाई टेक्या